Hair cut भी करवाना है अच्छा भी लगना है, लेकिन बाल भी ज़्यादा नहीं काटने तो ये हेयर स्टाइल आपके लिए है परफेक्ट। मेरी बहन के बालों की हालत बहुत बुरी हो गई थी और मैं आ गई हूँ जयपुर के style and scissor Vaishali Nagar branch पर, जो कि है मेरा गो टू सैलून। क्योंकि आज तक मेरे बालों को सिर्फ दो ही लोगों ने हाथ लगाया है, एक तो मेरी मम्मी और एक स्टाइल एंड सीजर का स्टाफ और हमारे फेवरेट संजीव भैया, जो आपको इस वीडियो में दिखने वाले हैं। मेरी बहन का होने वाला है हेयर कट, लेकिन उससे पहले क्योंकि मेरे और मेरी बहन की दोनों के बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो गया था, तो सारे बैक्टीरिया निकल जाए उसके लिए पहले इन्होंने हमारे बालों में ओजोन दी। उसके बाद मैंने यहाँ पर करवा लिया हेड वॉश।
यहाँ
यहाँ का पूरा स्टाफ इतना स्किल्ड है और इनके हाथों में पता नहीं कौन सा जादू है कि जब ये मेरे बालों में हाथ भी लगाते हैं ना तो भी मैं सो जाती हूँ। और यहाँ तो चल रही है बड़ी ही अच्छी सी मसाज।
यहाँ
यहाँ पर कट से पहले मेरी बहन को दिया जा रहा है एक छोटा सा ट्रीटमेंट, जिसमें उसके बालों में जितना भी डैंड्रफ है वो सारा निकाल दिया जाएगा। जब मेरी बहन का ट्रीटमेंट चल रहा था तो मेरे बाल ऑलमोस्ट सूखने की स्टेज पर थे। यहाँ मेरे बाल सूख रहे हैं और वहाँ मेरी बहन का हेड वॉश होने के लिए जा रहा है। बेसिकली यहाँ पर एक शैम्पू यूज़ किया है इन्होंने इसकी स्कैल्प में, जिससे इसका जो डैंड्रफ है वो सारा एक ही वॉश में निकल जाएगा। और अब आ चुके हैं यहाँ के एक्सपर्ट संजीव भैया, जो करेंगे मेरी बहन का हेयर कट। ये जो आप देख सकते हो, ये मेरी बहन के नीचे के एकदम जो मुरझाए हुए बाल है ना वो है, एक ही बार में भैया ने पूरा निकाल दिया।
जिन्हें
आपके बालों को ग्रो करने के लिए भी एक हेल्दी कंडीशन चाहिए, जैसे जब आपके बालों की पूंछड़ी हो जाती है तब वो बिल्कुल भी नहीं उगते, तो उसके लिए ये करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर जो कट हो रहा है ना, उसमें इसको कोई लेयर्स नहीं दी जाएंगी, कोई बैंग्स नहीं दी जाएगी। ये है वो रेफरेंस जो हमने भैया को दिया और भैया ने एग्जैक्टली यही हमें करके दिया। आप वीडियो के एंड में देखना, आपको भी पता चलेगा। भैया ने मेरी बहन के जितने डैमेज बाल थे ना नीचे से, सिर्फ और सिर्फ वही काटे हैं, लेकिन उसमें भी मेरी बहन के बाल इतने सुंदर निकल के आए ना एंड में, मतलब जो बाल एकदम बेजान हो गए थे ना वो लगने लगे एकदम सिल्की स्मूथ और वॉल्यूमिनस। अगर ये कट आपने कराया ना तो आपके बालों में चाहे वॉल्यूम हो ना हो, पर आपके बालों में ऐसा लगेगा कि बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम है। बेसिकली आपको एक डीप you cut करवाना है। किसी भी सैलून में आपको जाकर बस ये बोल देना है कि मेरे बालों की लेंथ मेंटेन करके मुझे एक यू शेप का कट दे दो, यानी मेरे बालों को मेरे फेस से लेकर पूरी लेंथ तक यू शेप में काट दो। एंड उसके बाद आपको जो ब्लो ड्राई करवाना है वो जड़ से नहीं करवाना है, आपकी हीट जो है वो जड़ में नहीं जानी चाहिए। अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो सिर्फ एंड में आपको थोड़ी बहुत हीट देनी है, जिससे आपको जो एक जो बाउंसी और जो अच्छा वाला इफेक्ट मिलता है ना बालों में वो मिल जाए। एंड एक बार वो हो जाएगा ना, उसके बाद आप खुद देखना इतने हेल्दी एंड इतने सिल्की एंड इतने ज़्यादा वॉल्यूमिनस आपके बाल लगेंगे, थिक आपके बाल लगेंगे कि आप भी देखते रह जाओगे। यहाँ पर मेरी बहन का कट हो चुका है done and guys it's time that we show you the hair cut, but उससे पहले थोड़े बहुत फिनिशिंग टचेस दिए जा रहे हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर है ये रेफरेंस जो हमने भैया को बोला था और ये है वो कट जो भैया ने किया है। I think ये रेफरेंस से भी प्यारा लग रहा है। मेरी बहन के बाल काफ़ी मोटे घने और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। अगर एक बार आप क्विकली वीडियो के स्टार्ट में जाओगे तो मेरी बहन के बाल में बिल्कुल लिटरली पूंछ बन गई थी और वो सब कुछ गायब हो चुका है, ज़्यादा बाल भी नहीं कटे और बाल बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी लग रहे हैं। तो अगर आपको भी कट लेना है और ज़्यादा बाल नहीं कटवाने तो ये है वो कट जो आप करवा।